Good evening dear learners, कैसे हैं सभी? सबका स्वागत है आपकी पहली क्लास में इस बैच के। चलिए, तो ये हमारा ENCOM PRO BATCH है जिसमें हम लोग अभी आज पहली बार लाइव क्लास में मिल रहे हैं और अब तो रेगुलर मिलना होता रहेगा, रोज़ पढ़ाई लिखाई होगी। आज की हमारी क्लास जो है ओरिएंटेशन क्लास है। जो भी हमारे लाइव बैचेज होते हैं उन सारे लाइव बैचेज में पहली क्लास जो होती है वो ओरिएंटेशन की होती है, ENCOM PRO। चलिए, कुछ बेसिक से क्वेश्चंस हैं जो मैं आप लोगों से जानना चाहूँगा, जिससे मुझे थोड़ा सा जो ऑडियंस है, जो हमारे कैंडिडेट्स हैं जो तैयारी कर रहे हैं, उनके बारे में जानकारी हो जाएगी, तो जिससे कि हम अपनी क्लासेस को, क्लासेस में जो कंटेंट पढ़ाना है, जिस लेवल की प्रैक्टिस करवानी है, उसका एक आइडिया मिल जाता है। तो इसके लिए मैं पहले तो आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछूँगा जिनको आपको आंसर करने हैं ईमानदारी के साथ में, और फिर आपके लिए कुछ पॉइंट्स होंगे जो आपको ध्यान रखने हैं और थ्रू आउट दी सिलेबस आपको उसके अकॉर्डिंग ही चलना है। अगर हम ऐसा करेंगे, और there no doubt that we want do so, हम ऐसा ही करेंगे जैसा आज हम डिस्कस करेंगे, तो हमारे रिजल्ट भी बहुत अच्छे आएँगे। एक चीज़ हमेशा दिमाग में रख के चलिए कि इंग्लिश का एक हवा तो है, ठीक है। आप में से भी कुछ हैं जो इंग्लिश के फोबिया से परेशान होंगे, लेकिन अगर हम एक सही तरीके से, एक सिस्टम के साथ में, एक अवेयरनेस के साथ में तैयारी करें, तो इंग्लिश उतना बड़ा हवा भी नहीं है जितना हमें लगता है। ये मैनेजेबल है, वी कैन मैनेज, ठीक है, मैनेजेबल सब्जेक्ट है, आप इजीली इसको सीख सकते हैं। बट हाँ, सही तरीका, सही टेक्निक और एक क्या कहें उसको, डेडिकेशन जो है, ईमानदारी वाला डेडिकेशन, बातों वाला नहीं, ठीक है, वो चाहिए होता है, तो अच्छे रिजल्ट आते हैं। गुड इवनिंग बच्चों, सबको गुड इवनिंग। सभी खुश रहें, मस्त रहें, बहुत अच्छे रहो भाइयों। अब देखिए, आप में से सबसे पहले सबको कमेंट करना है कि which exams you are preparing for. पहला मेरा क्वेश्चन आप सबसे, which exams are you preparing for?
क्योंकि हमारा ENCOM PRO BATCH है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करने वाले कैंडिडेट्स के लिए, ऐसे कैंडिडेट्स के लिए है जो कंपटीशन में इंग्लिश के सिलेबस को डील करेंगे। एसएससी के एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए है प्रोग्राम। और डिफेंस एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, NDA, CDS वगैरह की, तो भी ये आपके लिए है। बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपके लिए, मतलब किसी तरीके भी, या फिर जैसे एंट्रेंस एग्जाम्स कुछ होते हैं, क्लैट वगैरह हो सकता है आपका, तो उनके लिए भी जो ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश जिन एग्जाम्स का सिलेबस होती है उनके लिए आपका बैच है। तो बैच का सिलेबस क्या है, हम क्या-क्या पढ़ेंगे, क्या-क्या पढ़ाएंगे, ये तो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा ही ओरिएंटेशन सेशन में, लेकिन एक बार मैं जानना चाहता हूं कि हमारे कैंडिडेट्स किन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। इंग्लिश वीक है, इस पर भी बात करेंगे अभी। मैं आपका ये पॉइंट लिख लेता हूं बच्चे, इंग्लिश वीक है, बिल्कुल है। ASO Odisha government, great. CGL, बहुत अच्छी बात है। Whatever the exam you are preparing for, you have to comment. You have to comment the name of the exam that you are preparing for. STENO, great. PPSC, teachers वाला, बढ़िया, बहुत अच्छी बात। डिफेंस, चलो तो कुल मिला के आप जिन भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए आपने सही बैच ज्वाइन किया, और आपके इन आंसर से मुझे एक आइडिया मिल गया कि हमारे बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं वो किस रेंज ऑफ एग्जाम्स के लिए तैयार कर रहे हैं। तो हमारा जो सिलेबस होता है वो ENCOM PRO BATCH का कोई भी हमारा कंपटीशन का लाइव बैच होता है तो उसका सिलेबस कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस होता है। जैसा कि हम अपने एडवर्टीजमेंट में बताते हैं कि सिलेबस होता है वो कॉम्प्रिहेंसिव होता है, A to Z competitive exams के लिए हम कवर करते हैं। तो आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ऐसा हो सकता है कि हम आपको उस एग्जाम के लेवल से ऊपर लेवल की तैयारी करवा दें, कम तो नहीं रहता है, उससे ज़्यादा की ही तैयारी हो जाती है। तो whatever the exam you are preparing for, this batch will be good for you. CGL निकाल कर आपको यूट्यूब पर फेमस करना है। मुझे <laughs> पगले, तुम्हें लगता है कि मुझे फेमस होने की टेक्निक्स नहीं आती, मुझे भी आती नहीं, छोड़ो, हमें उससे मतलब नहीं है, हम अलग तरीके से काम करने वाले लोग हैं। और आप मेरे साथ पढ़ेंगे महीने दो महीने तो आप समझ जाएंगे ठीक कि मैं किस लिए पढ़ाता हूँ, कैसे पढ़ाता हूँ तो जानते ही होगे। तभी इस बैच में आपने एडमिशन ले लिया, कोई क्लास भी नहीं हुई है, हम कोई अपने लाइव बैचेस का डेमो भी नहीं देते हैं, पहले एडमिशन लेते हैं।
तो आप इस बैच को अगर ज्वाइन कर चुके हो तो ऑब्वियस बात है आपको ये तो पता ही होगा कि हम कैसे पढ़ाते हैं, क्या पढ़ाते हैं, क्यों पढ़ाता हूँ मैं ऐसे जैसे पढ़ाता हूँ वैसे। ये आपको महीना डेढ़ महीना जब पढ़ोगे लाइव क्लासेज में, लगातार हम लोग मिलेंगे, बातें करेंगे, तो आप समझ जाओगे कि मेरा पर्पस ऑफ टीचिंग क्या है और मैं ऐसा थोड़ा सा हटके मेरा पढ़ाने का तरीका या चीज़ों को डील करने का तरीका क्यों है। तो आप फेमस होइए, ठीक है, आपका खूब नाम हो दुनिया में, जगत में, आप उसके लिए कोशिश कीजिए, आपका नाम हो, आपके परिवार का नाम हो, ठीक है। मुझे इसमें मत डालिए, मैं जैसा हूँ बहुत खुश हूँ, मस्त हूँ, ओके रिपोर्ट है मेरी फिलहाल में। Learn for comprehensive English language, great. आप मतलब English language को कॉम्प्रिहेंसिवली सीखना चाहते हैं, इसलिए आपने बैच ज्वाइन कर लिया। क्या नाम है? उर्फ नरेश कुमार। अच्छा बढ़िया, बहुत अच्छी बात है। Lajpat Rai, if I remember correctly you contacted me on WhatsApp and Lajpat Rai ji, if I if I correctly remember then you are from Sindh state, Pakistan, are you? आप सिंध प्रोविंस पाकिस्तान से हैं। ये बैच ज्वाइन किया आपने, शायद मुझे व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट किया था, वो मैं आपके नंबर से जान पाया कि यू आर फ्रॉम पाकिस्तान। मैंने आपको दुरानी सर का नंबर शेयर किया होगा कि आप उनसे कांटेक्ट करो बैच ज्वाइन करने के लिए, ऐसे ही ना? Not for exams but improvement. अच्छा, आपने बैच ज्वाइन किया इम्प्रूवमेंट करने के लिए कि English में सुधार हो, एग्जाम तो आते जाते रहेंगे। ये बहुत अच्छी बात है आपकी, ठीक है। इस पे मैं भी दो बात कहना चाहूँगा, लेकिन पहले बेसिक क्वेश्चंस पूछ लूँ। चलो तो I want to clear my concepts of English, great, बढ़िया, अच्छी बात है। तो अभी क्या है कि ये आइडिया मैं जान गया कि हमारे पास जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो एक वाइड रेंज ऑफ एग्जाम्स की तैयारी करने वाले हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि सारे बच्चे कोई एक पर्टिकुलर एग्जाम की ही एसएससी के एग्जाम देने वाले बच्चे हैं, ऐसा नहीं है। स्टेट एग्जाम्स देने वाले कैंडिडेट्स हैं, डिफेंस वाले भी हैं, और अच्छी बात है कि कुछ ऐसे कैंडिडेट्स भी हैं जिनका फोकस एग्जाम ना होकर लर्निंग ऑफ English है, मतलब English उनका टारगेट है। बढ़िया, मतलब सिलेबस को बड़ा कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करना पड़ेगा। हम वैसे भी कॉम्प्रिहेंसिव ही कवर करते हैं सिलेबस को, लेकिन ये चलिए जानकारी मुझे मिल गई तो अच्छा रहेगा। How many of you have attempted learning English before this batch? आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने इस बैच से पहले भी कभी इंग्लिश सीखी है? Which of you have have joined coaching classes? English की बात हो रही है, बिफोर। आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जो इंग्लिश के लिए पहले भी कभी कहीं कभी कोचिंग ले चुके हैं? कहीं भी ली हो, नाम बताने की कोई जरूरत नहीं है, उसमें मेरा इंटरेस्ट नहीं है, बस मैं जानना चाहता हूं कि आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जो पहले कभी कोचिंग ले चुके हैं। ऑफलाइन लिया हो, ऑनलाइन लिया हो, वो नहीं जानना मुझे, नाम भी नहीं जानना मुझे, ठीक है। आपने जहाँ से भी लिया हो वो सब एक सा ही होता है सब। कितनों ने पहले कोचिंग ली और कितनों का ये फर्स्ट अटेम्प्ट है कि पहली बार कोचिंग ले रहे हैं और हमारे प्लेटफॉर्म पे ही कोचिंग ले रहे हैं, और कितने ऐसे हैं जो पहले कहीं कोचिंग ले चुके हैं। हाँ, नाम मत बताइएगा, ऑनलाइन ऑफलाइन भी मत बताइएगा, बस कोचिंग लिए ये बता दीजिए। बेटा दिव्यांशु ये अभी आपको बताते हैं, एक मिनट में अभी बताते हैं आपका सिलेबस क्या होगा, शेड्यूल क्या होगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें मैं अभी आपको बताता हूँ। मैं अपनी ऑडियंस को जानने समझने के लिए उससे पहले दो तीन क्वेश्चंस पूछता हूँ, जिससे मुझे एक आइडिया लग जाता है कि मैं किन्हें पढ़ा रहा हूँ, उनका लेवल क्या है, उनका स्तर क्या है, ठीक है। थ्री और फोर, बट कभी कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुए। हेलो, ये देखो एक महाशय हैं, क्या नाम है, रवि, ये बता रहे हैं कि तीन चार बार पहले ये कोचिंग ले चुके हैं इंग्लिश सीखने के लिए। तुम्हें सबसे ज़्यादा समस्या हो गई और तुम्हें सुधारने में, ठीक है, तुम्हें सुधरने में ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। होता क्या है कि जब हमने एक दो जगह कोचिंग ले ली होती है पहले इंग्लिश सीखने के लिए, तो हम ना प्रीऑक्यूपाइड रहते हैं। और मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, I tried but sir I feel I am not improved, so I quit because I learned only which will write, I will be teach there. Great, बहुत अच्छा बात है। होता क्या है कि प्रीऑक्यूपाइड माइंड जो होता है ना, उसके लिए सीखना और उसको सिखाना बहुत मुश्किल काम होता है। एक लर्नर ऐसा होता है कि आप उसको सिखा रहे हो, समझा रहे हो और वो सीखता समझता जा रहा है। एक लर्नर है वो उसको क्रॉस चेक कर रहा है साथ ही साथ में, क्योंकि उसने पहले कभी पढ़ा है, कभी सीखा है, करना भी चाहिए, ठीक है, लेकिन उसमें ना उसका अटेंशन डाइवर्ट हो जाता है, सीखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो जिन्होंने पहले कोचिंग कभी ली है कॉन्सेप्ट्स रटाए हैं, कोई बात नहीं। अब तो खैर मुझे बस ये जानना है कि आपने पहले कोचिंग ली है नहीं लिया, बाकी मैं अपने आप समझ जाता हूँ कि तुम्हारी हालत क्या होगी, ठीक है। देखो, जिन बच्चों ने पहले कभी भी कोचिंग ली है उनको बस एक छोटी सी बात मैं बताना चाहता हूँ कि अगर ऐसा हो पाए, फर्स्ट टाइम है, चलो कुछ कैंडिडेट्स कम से कम ऐसे हैं जो पहली बार कोचिंग ले रहे हैं इंग्लिश की और हमारे प्लेटफॉर्म पे ले रहे हैं, ये बड़ी अच्छी बात है। आप सब सबसे अच्छा परफॉर्म करोगे, ये पक्का है, डेफिनेटली, मतलब आप सभी सबसे अच्छा परफॉर्म करोगे, लेकिन फिर भी आ जाओ। तो जो बच्चे पहले से कभी इंग्लिश की कोचिंग कहीं पर भी ले चुके हैं, पढ़ चुके हैं, उनको मेरी एक सलाह है, अगर हो पाए तो वो जो अपने पुराने नोट्स हैं और पुरानी जो भी किताबें रही होंगी वो दे दो किसी को, दोस्त को दे दो, अड़ोसी पड़ोसी को दे दो, कोई तैयारी कर रहा है उसे दे दो। और हो सके तो अपने को ये मान लो कि यू आर अ बिगिनर, कि आप शुरुआत से अब इंग्लिश सीखोगे, आपको जो बताया जाएगा समझाया जाएगा आपको वही सुनना समझना है। मैं कभी भी अपने कैंडिडेट से ये नहीं कहता कि मैं ये बता रहा हूँ इसको याद कर लो, इसको मान लो। मैं हमेशा जो आपको पढ़ाता हूँ उसको लॉजिक के साथ में समझाता हूँ, बताता हूँ। आपको वो बात समझ में आए, लॉजिकल लगे तो समझ में आए तो उसको मान लो, नहीं लगे तो छोड़ दो। मेरा अपना पढ़ाने का तरीका है। मैं कभी ये नहीं कहता कि नहीं इसको रट लो, ये एग्जाम में आएगा, इसको आंख बंद करके यही कर देना, मुंह बंद करके पेपर में ऐसे कर देना, मैं कभी ऐसा नहीं कहता। यूट्यूब पे भी नहीं कहता, पेड बैचेस में तो खैर क्या ही कहूँगा। तो मैं हमेशा जो भी आपको पढ़ाता हूँ उसको लॉजिक के साथ में समझाता हुआ, बाकी चीज़ों से कनेक्ट करता हुआ आगे चलता रहता हूँ। चूंकि वो चीज़ें लॉजिकल होती हैं, आपस में कनेक्टेड होती हैं, तो वो आपको अपने आप समझ में आती रहती हैं अगर आप उन्हें ध्यान से सुनते हो। समझ में आती हैं तो बच्चे मान भी लेते हैं, भी समझ में ही आ गया तो उनको मान भी लेते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती और वो याद भी कर लेते हैं, ठीक है। तो जो पुराने बच्चे हैं जो पहले से कभी पढ़ चुके हैं, वो थोड़ा सा ऐसा कोशिश करें अपने पुराने नोट्स वगैरह हटा दें, यू डिस्कार्ड देम, आप उनको हटाओ, किसी को दे दो, ठीक है। कोई अपना पढ़ेगा लिखेगा कुछ भी करेगा, अब आपको उनकी कोई ज़रूरत नहीं पड़नी है, किसी भी नोट्स की ज़रूरत नहीं पड़नी है आपका इस पुराने से, वो सब हटा दो। चलो, बाकी नए हैं उन्हें कोई चिंता ही नहीं करनी है, उन्हें तो बस जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ बता रहा हूँ बस वही अपना सीखते रहना है। ये नहीं मैं कह रहा कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ बता रहा हूँ उसको रट लेना है, मैं जो पढ़ा रहा हूँ बता रहा हूँ उसको सुनना है, समझना है, समझ में आ जाएगा तो याद कर लेना है, नहीं समझ में आएगा कोई डाउट है तो हम आपके लिए डाउट क्लासेस रखते हैं, ठीक है, उन डाउट क्लासेस में अपने डाउट्स पूछने हैं, ऐसा करना है। एक तीसरा क्वेश्चन और है, लास्ट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन बच्चों ये है, what do you expect?
from this batch? आपने ये जो बैच ज्वाइन किया है ENCOM प्रे, ENCOM PRO सॉरी, ये जो आपने बैच ज्वाइन किया है, आप इससे क्या एक्सपेक्टेशन रखते हो? आप क्या एक्सपेक्ट करके चल रहे हो कि भाई मैंने ये बैच ज्वाइन किया है, मैंने बिना डेमो क्लास लिए, वैसे तो महँगी फीस नहीं होती है, ठीक है, फीस तो बहुत रीजनेबल हम रखते हैं, लेकिन फिर भी कंपेयर किया जाए बाकी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स होते हैं उनके मुकाबले थोड़ी ज़्यादा होती है मुझे लगता है, ठीक है। वो लोग सात सौ निन्यानवे, ग्यारह सौ निन्यानवे ऐसी कुछ फीस रखते हैं, हमारे बैचेस की फीस पाँच हज़ार के आसपास होती है। तो उनके मुकाबले अगर आप देखते हो तो आपको थोड़ी सी ज़्यादा लगती है कि भाई बाकी कोई इंस्टीट्यूट है उसकी फीस तो बहुत कम है, ठीक है, और आपको लगता है कि हमारे बैच की फीस ज़्यादा होती है, तो कंपैरेटिवली ज़्यादा होती है, अदरवाइज रीजनेबल फीस होती है। आप एक महीना पढ़ोगे, जो बच्चे फंडामेंटल्स पढ़ चुके हैं वो जान गए होंगे कहीं ज़्यादा नहीं है, ठीक है। जो आपने फीस दी है फंडामेंटल की क्लासेस देखकर आप जान गए होंगे कि उस फीस की कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। बाकी अभी एक महीना पढ़ोगे तो आप भूल भी जाओगे कि आपने फीस दी, आपके दिमाग में भी नहीं आएगा, आपको बस बस आपके अलग ही एक्सपीरियंस होगा। तो कुल मिला के आप इस बैच से क्या एक्सपेक्ट करते हो? भाई ये बैच आपने ज्वाइन कर लिया, आज पहली क्लास आपको मिल रही है, वो भी तब मिल रही है जब आप एडमिशन ले चुके हो। कुछ बच्चों ने तो कुछ दिन पहले एडमिशन ले लिया था, बैच हमने अनाउंस किया था, ऐप पर लिस्ट किया था, तभी उन्होंने एडमिशन ले लिया और हमने कोई अनाउंसमेंट वीडियो भी नहीं बनाया। तो आप एक्सपेक्ट क्या करते हो, आप क्या एक्सपेक्ट करते हो इस बैच से? एक बार अपने एक्सपेक्टेशंस बताइए। I expect this many marks और this much marks, this many marks in exam, I expect this, ठीक है। आपके एक्सपेक्टेशंस क्या हैं बैच से, सभी लोग बताएँ। एक्सपेक्टेशन का मतलब है वाई, कि आपको ये पता भी आपने बैच क्यों ज्वाइन किया, पर्पस है आपके पास, वो बहुत जरूरी चीज है। जिन लोगों के पास कोई पर्पस नहीं है वो भटक रहे हैं, कहते हैं ना एक लुढ़कता हुआ लोटा इधर उधर लुढ़क रहे हैं। जिनके पास एक पर्पस है, उद्देश्य है, वो सफल हो जाते हैं। जिनको पता ही नहीं वो क्यों काम कर रहे हैं, बस कर रहे हैं, एग्जाम देना इसलिए इंग्लिश सीख रहे हैं, Ankul Sir ने बैच लॉन्च किया इसलिए ज्वाइन कर लिया। अरे नहीं भैया, एकदम to the point purpose. English mark improve हो जाए हमारी मेहनत से, आ, क्या है, मेहनत की वजह से, वेरी गुड। इंग्लिश में अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाए, क्योंकि हम मेहनत नहीं करेंगे तो मार्क नहीं बढ़ेंगे, है तो ऐसा ही।
वैसे तो फोर्टी मार्क्स आ जाते हैं बट सर हमें ग्रामर सीखना है। वेरी गुड, यूट्यूब की क्लास देखकर आपको समझ में आ गया। I expect that I would become good grammarian. I expect कि इंग्लिश रूल्स को मगअप नहीं करना पड़ेगा। चल बढ़िया। तो ये जो आपने मुझे बताया है, आप नहीं बताते तब भी मैं जानता हूँ कि बच्चों के एक्सपेक्टेशंस हमसे क्या होते हैं, लेकिन मैंने आपको बस रिकॉल करवाया कि तुम्हें भी ध्यान आ जाए। हाँ, तुम्हें भी ध्यान आ जाए, रैंक लानी है ssc cgl में, आराम से आएगी। CGL का सिलेबस अब तो मतलब कोई ज़्यादा हाई फाई नहीं होता है, ठीक है, आराम से हो जाएगा। चलिए, तो ये जो मैंने आपको बातें बताई हैं, आपको ध्यान रखनी है कि भाई हमारा ये टारगेट था, इसलिए हमने ये बैच ज्वाइन किया। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात कर लेते हैं सबसे पहले अपने शेड्यूल एंड सिलेबस की। वैसे तो सबको याद ही होगा कि हमने सिलेबस इसका क्या बताया था, जो हमने अनाउंसमेंट वीडियो बनाया था उसमें वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा तो सिलेबस बता ही रखा होगा। लेकिन फिर भी क्योंकि ये जो लेक्चर है आज का, ये आपके कोर्स में हमेशा रहेगा, जब तक आपके कोर्स की वैलिडिटी है तब तक ये लेक्चर रहेगा, और ये लेक्चर वन है, ये हमेशा रहेगा। तो इसमें हम डिस्कस कर लेंगे तो आपको ये ध्यान रहेगा कि सर जी ने ये हमें पढ़ाने के लिए कहा था। तो उसमें से अगर कोई भी एक चीज इधर उधर होगी तो आप कह पाओगे कि सर जी आपने हमारे ओरिएंटेशन क्लास में ये चैप्टर आपने बताया थे, ये टॉपिक बताए थे, इनमें से ये वाला टॉपिक अभी नहीं हुआ। होता है ऐसा कि नहीं होता है? तो आप उसको मुझे ध्यान दिला पाओगे। हालांकि मैं भूलता नहीं हूँ जब तक मैं भूलने की खुद एक्टिंग ना करूं। कुछ ऐसा है मेरे साथ कि मेरी याददाश्त बड़ी अच्छी है, मैं तभी भूलता हूँ जब मैं खुद एक्टिंग करने लगे होंगे मैं भूल गया भूल गया, अदरवाइज I don't forget, मैं भूलता ही नहीं, मुझे याद रहता है। लेकिन फिर भी अगर आपको लगे कि भाई ये सर जी ने एक चैप्टर हमारा बताया था, ये तो करवाया नहीं, तो आप मुझे याद दिलवा देंगे। तो ये मैं आपको सिलेबस इसलिए अभी यहाँ पे बताऊंगा जिससे कि ये वीडियो आपके कोर्स में हमेशा रहेगा और आप इस वीडियो को देखकर, ठीक है, कभी भी अपना ये ध्यान में कर पाएंगे कि ये हमारा सिलेबस था जो सर जी ने हमें बताया था करवाया जाएगा और ये आप हमें करवाइए, ठीक है। चलो, तो सिलेबस से पहले शेड्यूल की बात कर लेते हैं, है ना। तो देखिए शेड्यूल आपका यही रहेगा, पाँच से sorry six to seven thirty P M.
वन एंड हाफ आवर्स की क्लासेस होंगी Monday to Friday, regular classes होंगी। वैसे तो Saturday Sunday we don't conduct any classes, ठीक है। Sunday is strictly an off day, Sunday तो ऑफ होते ही उस दिन आई डोंट टीच, ठीक है, संडे को मैं नहीं पढ़ाता। सैटरडे को sometimes we have practice classes और सम डिस्कशन क्लासेस और live meeting, we can have live meetings on Google Meet. तो सैटरडे को ऐसे हो सकता है कि हम गूगल मीट पे कोई लाइव मीटिंग वगैरह आपके साथ में रख लें जिसमें आपको डाउट वगैरह डिस्कस कर लें, ठीक है। वो क्लास जो सैटरडे की अगर कभी होगी भी तो वो एक्स्ट्रा क्लास होगी, जैसे स्कूल में नहीं होती एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, तो उस तरीके से होगी। आपका जो रेगुलर सिलेबस है, आपका जो प्रॉपर सिलेबस है, वो मंडे टू फ्राइडे की क्लासेस में ही होगा, ठीक है, ये सबको ध्यान रखना है। तो आपका 6 PM to 7:30 PM की क्लासेस होंगी, one and half hours Monday to Friday, ऐसे। अच्छा, जैसे अगर आप लोगों ने भी ध्यान दिया होगा तो मुझे लगता है आज आपकी क्लास मैंने छः बज के एक मिनट पे स्टार्ट की थी। एक मिनट वो ये सिस्टम ऑन करने में टाइम ले गया माइक, तो इसलिए एक मिनट ज़्यादा हो गया। तो आप ये मान के चलेंगे कि अगर आपकी क्लास छः से साढ़े सात है तो मैं छः बजे लाइव आ जाता हूँ और आपको छः बजे लाइव आना पड़ेगा मेरे साथ। ऐसा नहीं होगा कि क्लास साढ़े छः बजे स्टार्ट हो, सात बजे <laughs> स्टार्ट हो, सवा छः बजे स्टार्ट हो, नहीं, छः बजे का टाइम है तो six P M sharp six o'clock आपकी क्लास लाइव आ जाएगी। तो आप जो भी कर रहे हो देश दुनिया का काम, वो सब छोड़ छाड़ के आपको लाइव क्लास में तुरंत आ जाना है। ये आपका शेड्यूल रहना है। कुछ चीज़ें हैं जिन पर अगर हम ध्यान रखेंगे तो हमारी मेहनत जो है वो रिजल्ट हमें देगी। एक चीज़, रेगुलर और पंक्चुअल रहें। आपने अक्सर लोगों को कहते सुना होगा, जिसमें टीचर्स भी होते हैं बच्चे भी होते हैं, ठीक है, उनका कहना यह होता है कि जो ऑफलाइन क्लासेस होती हैं वो ऑनलाइन क्लासेस से ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं, नो डाउट होती हैं, इसमें बिल्कुल कोई संदेह नहीं है, कोई इफ एंड बट नहीं है, कोई अब कोई बदतमीजी में डिस्कशन की तो अलग बात है, लेकिन इस पे कोई डिस्कशन का पॉइंट भी नहीं बनता। हर कोई ये जानता समझता है, जो समझ सकता है कि offline classes are more effective than online classes. लेकिन अगर ये पूछा जाए भाई क्यों, टीचर सेम पढ़ाएंगे, सिलेबस सेम पढ़ाएंगे, टाइम सेम पढ़ाएंगे, डेढ़ घंटे की क्लास ऑफलाइन में भी मैं लेता था मेरे बैचेस में, कभी दो घंटे के हो जाते थे, नहीं तो डेढ़ घंटे की ही क्लासेस होती थी, शेड्यूल भी यही मंडे टू फ्राइडे होता था। तो हमें ये सोचना कि भाई ऐसा क्यों, अंकुल सर पढ़ा रहे हैं, कंपटीशन का सिलेबस ही पढ़ा रहे हैं, ठीक है, क्लासेस की ड्यूरेशन भी उतनी ही है, हैं? वीक में उतने ही डेज पढ़ा रहे हैं, तो ऐसा क्यों होता है कि ऑफलाइन क्लासेस ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं ऑनलाइन के मुकाबले? ये हमें सोचना चाहिए। तो आप लोग अपना सोचना कि क्या वजह होती होगी। फिलहाल में मैं आपको बताता हूँ, सबसे बड़ी वजह होती है डेडिकेशन। डेडिकेशन। एक बच्चा है, अपना घर बार छोड़कर आया है मुखर्जी नगर, रह रहा है वहाँ पर, ठीक है, सुबह निकलता है, चाहे ठंड हो चाहे बारिश हो रही हो, कभी धूप आ जाए, ठीक है, क्लास लेने के लिए आता है, कभी पैदल चल के आता है दूर से, कभी ऑटो करके आता है, फिर क्लास में बैठता है। तो वो देखो एक उसका एक शेड्यूल है, उसको पता है कि आज क्लास में नहीं गए तो सीखना से चूक जाएंगे, सीखना नहीं हो पाएगा, क्लास छूट जाएगी, फिर समझ में आना मुश्किल हो जाएगा। तो उसके अंदर काम को करने का एक मतलब एक एक रेजिमेंटल वे होता है, एक डिसिप्लिन होता है, डेडिकेशन होता है, एक सिस्टम होता है, उसको फॉलो करता है। इस वजह से इंप्रूवमेंट होता है। अच्छा, ऑनलाइन में क्या हो जाता है लोगों के साथ में, अच्छा क्लास तो अगर मान लो लाइव नहीं भी देख पाएंगे तो रिकॉर्डेड बाद में देख लेंगे, चलो ठीक है खेल आते हैं, आज मैच दिखाते हैं, अच्छा दोस्तों ने टिकट बुक की, चलो सैम बहादुर मूवी दिखाते हैं, हाँ? आज मौसी जी के यहाँ शादी है, मतलब बर्थडे है, चलो वो आते हैं। तो हम कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते हैं अपने काम के साथ में। सबसे बड़ी वजह बस यही होती है। और एक क्लास जब छूट जाती है तो फिर दूसरी भी छोड़ने में कोई दिक्कत नहीं होती, वो भी जरूरत पड़ने पर हम छोड़ देते हैं। और तीन चार क्लास अगर हमारी छूट गई, हम नहीं देख पाए लाइव में, तो वो छूट ही जाती हैं, फिर वो दोबारा कभी हो ही नहीं पाती। एक दिक्कत। दूसरी क्या होती है, कई बार हम जैसे लाइव क्लास में हैं, पढ़ रहे हैं, तब तक कोई घरेलू काम आ गया या कोई दोस्त आ गया बुलाने या कुछ और आ गया, तो हम बीच में क्लास को रोक के चले गए। अब पता चला वो जहाँ से छोड़ के चले गए उसके बाद की क्लास दोबारा कभी हो ही नहीं पाई। ऑफलाइन में ऐसा नहीं होता। ऑफलाइन में आप आ गए, क्लासरूम में एक बार घुस गए तो चांसेस हैं आप तभी निकलोगे जब टीचर क्लास से बाहर आएंगे। तो उसमें क्या जो डिसिप्लिन है, जो रेगुलरिटी है, जो सिंसियरिटी है, उसका लेवल कहीं ज़्यादा होता है, जिस वजह से वो ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं, उनका प्रभाव ज़्यादा होता है। ऑनलाइन में क्या होता है कि उतना डिसिप्लिन, उतनी रेगुलरिटी, उतना पंक्चुअलिटी मेंटेन नहीं हो पाती कई बार। इसी वजह से हमारी मेहनत, हमारे पैसे, हमारा टाइम बर्बाद चला जाता है। तो ये जो मैंने आपको डिफरेंस बताया ऑनलाइन ऑफलाइन में, अगर हम इसको मेंटेन कर पाएँ, अगर हम ऐसा मान के चलें कि नहीं भाई भले ही हमारा बैच ऑनलाइन हो लेकिन हम पढ़ेंगे उतनी ही शिद्दत के साथ में जितने के साथ में ऑनलाइन को पढ़ा जाता है, कि टाइम से आएंगे क्लास में, पंक्चुअल रहेंगे, ऐसा नहीं कि दस मिनट का लेक्चर निकल गया फिर हम आए, ठीक है, रेगुलर रहेंगे, ऐसा भी ना हो कि हफ्ते में हमारी दो लाइव क्लासेस मिस हो गई, हम देख ही नहीं पाए लाइव टाइम में, है? नोट्स भी बनाएंगे, अपना रिवीजन भी करेंगे। तो अगर हम वही सिंसियरिटी ला पाएँ जो ऑफलाइन क्लासेस में होती है, उतने ही डिसिप्लिन के साथ में लर्निंग करें जितने ऑफलाइन क्लासेस में करते हैं, तो रिजल्ट इतना ही आएगा। तो ये मेरा आप लोगों से मतलब एक रिक्वेस्ट मान लो कि मेरी रिक्वेस्ट है कि भाई सीरियसनेस के साथ में पढ़ना है। एक काम जो मैं आपसे चाहता हूँ। दूसरा काम आप लोगों को क्या करना है, दूसरा काम है सबको नोट्स बनाने, सेल्फ, ठीक है, सेल्फ के हैंड रिटन नोट्स बनाने, सबको अपने खुद के हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं। अच्छा एक चीज बताओ, नोट्स बनाकर की गई पढ़ाई अच्छी होती है, पीडीएफ लेकर की गई पढ़ाई अच्छी होती है? सोच के बताओ एक बार, अपने आप सोचो कि हम पढ़ रहे हैं नोट्स बनाते हुए और हम पढ़ रहे हैं, बस देख रहे हैं वीडियो, जैसे मूवी देखते हैं, गाना देखते हैं, वैसे देख रहे हैं, बाद में कोचिंग वाले तो पीडीएफ दे ही देंगे, वो तो मिल ही जाएगी हमें। तो एक तो पढ़ाई हो गई पीडीएफ के भरोसे, एक पढ़ाई हो गई अपने नोट्स बना के। कौन सा अच्छा तरीका है कि हम ऑफ अपने हैंड रिटन नोट्स बना के पढ़ाई करें या पीडीएफ के साथ में पढ़ाई करें? क्या सही तरीका बोलो? एक कैंडिडेट को छोड़ दिया जाए, इसको सुधारने की अभी अभी इसको सुधारना पड़ेगा, ठीक है। एक को अगर छोड़ दें तो बाकी सारे कैंडिडेट्स का कहना है कि नोट्स बना के की गई पढ़ाई बेस्ट होती है, ठीक है। एक है वो अभी थोड़ा चंचल स्वभाव का है, अभी उसको आटा दाल का भाव नहीं पता है, ठीक है, पता चल जाएगा इसको भी। ऑलवेज नोट्स, नोट्स बनाने से कितने फायदे होते हैं? नोट्स बनाने से एक दो तो छोटे छोटे फायदे होते हैं। क्या फायदा होता है ये चाहो तो अपने बाद में लिख लेना। पहला फायदा होता है, ठीक है, हैंड राइटिंग इंप्रूव हो जाती है। दूसरा तरीका होता है कि स्पेलिंग सही हो जाती है। जब हम नोट्स बनाते हैं, आप देखो इंग्लिश पढ़ने वाले कई बच्चे हैं, अगर वो कभी उनसे लेटर लिखवाओ या कोई चीज़ लिखवाओ तो उनके हैंड राइटिंग देखकर आप कहोगे कि नर्सरी वाले बच्चे ने लिखी है, उनको लिखना भी इंग्लिश में नहीं आता।
ठीक है, उनकी हैंडराइटिंग इतनी खराब होती है, देख के लगता नहीं कि पढ़े लिखे पर्सन ने कुछ लिखा है। तो एक तो हम रेगुलर लिखते हैं तो धीरे धीरे हमारे हमारी हैंडराइटिंग सही हो जाती है, हल्का फायदा है लेकिन फायदा तो है। दूसरा, हमारी स्पेलिंग्स, जब हम लिखते हैं तो हमें पता चलता है कि कितने वर्ड्स की हमें स्पेलिंग आती है, इनके नहीं आती। एसएससी के एग्जाम्स में स्पेलिंग के भी तो कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं, वो इंप्रूवमेंट हो जाती है। तीसरा फायदा, हम जब नोट्स बना के पढ़ते हैं तो जो हम पढ़ते हैं वो हमें ज़्यादा क्लैरिटी के साथ में समझ में आता है, ज़्यादा समय तक हमारे दिमाग में रहता है। किसी भी काम को करने में आपकी सेल्फ जितनी एंगेज्ड होगी उतना वो बेहतर आपका काम होगा। तो नोट्स बना के जब हम पढ़ते हैं तो वो जो हम पढ़ते हैं उसमें डाउट्स और कंफ्यूजन्स हमें मिलते हैं। नोट्स ही नहीं बनाओगे तो आपको डाउट कंफ्यूजन कहाँ से मिलेंगे? नोट्स बनाते समय, रिवीजन करते समय जब हम नोट्स बनाते हैं तो हमें ध्यान में आता है कि भाई सर जी ने ये क्यों बताया था, इसको क्या ऐसे नहीं कर सकते। तो वो जो डाउट और कंफ्यूजन है वो तभी आएंगे जब आप नोट्स बनाओगे। नोट्स नहीं बनाओगे तो वो डाउट्स और कंफ्यूजन आपको कभी आएंगे नहीं। पीडीएफ में तो बस जो लिखा है वही रट्टा मार लो, यही होता है ना। गहराई नहीं होती लर्निंग में, डेप्थ नहीं होती उसमें। तो हमें नोट्स बनाते समय पता चलता है कि जो हम सीख रहे हैं इसमें कहाँ कहाँ हमें डाउट्स आ सकते हैं, कंफ्यूजन आ सकते हैं। अब वो डाउट या कंफ्यूजन आपको एग्जाम में आए, उससे अच्छा है कि अपना सीखते समय वो डाउट कंफ्यूजन आ जाए तो उस कम से कम हम उनको क्लियर तो कर लेंगे। तो ये फायदा है नोट्स बनाने का। और एक तीस सबसे बड़ा फायदा नोट्स बनाने का, हमने चार महीने पांच महीने सिलेबस पढ़ा, ठीक है, अब हमारा एग्जाम आ गया, दो हफ्ते या तीन हफ्ते बाद हमारा एग्जाम है। अब हम चाहते हैं कि हम इंग्लिश का अपना पूरा सिलेबस रिवाइज कर लें ये दो चार हफ्तों में। अब इंग्लिश का सिलेबस भी करना है, मैथ्स का भी करना है, रीजनिंग का भी करना है, जीएस का भी करना है, तो सारा सिलेबस रिवाइज करना होता है एग्जाम से पहले। तो अब हम चाहते हैं कि जो हमारा इंग्लिश का सिलेबस है, जो हमने कई महीनों में कवर किया है, वो हम कुछ हफ्तों में रिवाइज कर लें। तो वो हम तभी कर सकते हैं जब हमने अपने खुद के नोट्स बनाए हों, दूसरे के नोट्स से कभी नहीं हो सकते। मान लो हम कहें लाओ अपने दोस्त से नोट ले लें या पीडीएफ डाउनलोड कर लें, नहीं होगा, क्योंकि उसमें दूसरे पर्सन की हैंडराइटिंग है, आपको समझ में ही कई बार कुछ वर्ड समझ में नहीं आएंगे, क्या लिखा क्या नहीं लिखा। कई बार आपको कॉन्टेक्स्ट समझ में नहीं आएगा कि ये जो लिखा किस पर्सन ने क्या सोच के लिखा होगा, ये बात इसने क्यों लिखी है। भाई नोट्स तो हम इसलिए बनाते हैं ना कि एग्जाम से पहले हमारा क्विक रिवीजन पूरे सिलेबस का एकदम हो जाए। यही होता है मेन पर्पज नोट्स बनाने का, यही होता है कि जो आपने महीनों में सीखा है उसको हफ्तों में रिवाइज करना है, तो वो नोट्स की मदद से ही होगा। लेक्चर तो नहीं देखोगे, पूरे पूरे लेक्चर देखोगे फिर महीनों लग जाएंगे, एग्जाम छूट जाएगा। तो नोट्स हम इसलिए बनाते हैं। तो वो जो क्विक रिवीजन है जिसके लिए नोट्स बनाए जाते हैं वो तभी पॉसिबल है जब नोट्स आपने खुद बनाए हो, क्योंकि आपको अपनी हैंडराइटिंग समझ में आएगी, आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि बात आपने क्यों लिखी थी, किस वजह से ये बात लिखी थी, ये क्वेश्चन सर ने सही करवाया है गलत करवाया तो क्यों इसको गलत बताया, क्यों इसको ऐसे करवाया, ठीक है। वो तो तभी समझ पाओगे जब नोट्स अपने खुद के बनाए होंगे, दूसरे के नोट्स से तो समझ में आएगा नहीं कि दूसरे ने क्या सोच के बात लिखी होगी।
तो नोट्स हमेशा खुद के अपने ही बनाने चाहिए और हैंड रिटन नोट्स बनाने चाहिए। पीडीएफ पीडीएफ की ऑनलाइन पढ़ाने वाले लोगों ने आदत बच्चों की डलवा दी है, लेकिन पीडीएफ केवल बेवकूफ़ बनाने का, बच्चों को खुश करने की तकनीक है, बच्चों को फायदा पहुंचाने वाली वो तकनीक नहीं है। समझदार लोग सभी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, तुम भी जानते हैं, लेकिन चूंकि बच्चों को खुश करना होता है, खुश होंगे तभी बेवकूफ़ बना पाओगे, जब खुशी नहीं होगा तो उसको बेवकूफ़ कैसे बनाओगे? तो लोग इसलिए ऐसी हरकतें करते हैं। बात समझ आई? तो नोट्स बनाने हैं हैंड रिटन खुद के, पंक्चुअल रहना है, रेगुलर रहना है और नोट्स बनाने हैं। तीसरा जो काम आपको करना है वो है डाउट्स एंड कंफ्यूजन्स। देखो, कोई कितना भी अच्छा पढ़ता हो, कोई कितना भी अच्छा पढ़ाता हो, क्या मानो तो कोई कितना भी अच्छा पढ़ता हो, कोई कितना भी अच्छा पढ़ाता हो, अगर वो समझ कर पढ़ रहा है तो उसको डाउट होंगे जरूर, ठीक है। डाउट्स एंड कंफ्यूजन्स, अगर कोई कितना भी अच्छे टीचर से पढ़ता हो, ठीक है, ब्रह्मा जी से भले ही पढ़े, किसी से भी पढ़े, ठीक है, तो जो आप पढ़ोगे और समझ के पढ़ोगे तो आप मान के चलो कि आपको डाउट से कंफ्यूजन्स होंगे जरूर। ऐसा हो ही नहीं सकता कि डाउट और कंफ्यूजन ना हो। आप किसी से भी पढ़ो, आप कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो आपको डाउट कंफ्यूजन जरूर होंगे अगर आप समझते हुए पढ़ रहे हो तो। अब कोई सोचेगा भाई ऐसा क्यों, क्यों होंगे डाउट्स, तो मैं आपको बताता हूं। दो लोग होते हैं मेरी समझ में जिनको डाउट्स या कंफ्यूजन्स पढ़ते समय नहीं आते। एक वो होते हैं जो अकल का प्रयोग ही नहीं करते। अकल का मतलब है समझ, जो समझ का प्रयोग ही नहीं करते, उन्हें जो मैडम ने बता दिया, ठीक है, मतलब मैडम तो मैंने कह दिया, सर हो कोई भी हो, तो उनको जो मैडम ने सर जी ने बता दिया उन्होंने बस रट लिया कि हाँ भाई ये होता है, ये नहीं होता है, ये होता है, ये नहीं होता, ये होता है, ये नहीं होता। उन्हें रटना है, समझना है ही नहीं। तो जब समझना है ही नहीं, जब अकल यूज करनी ही नहीं है, तो डाउट्स क्यों होंगे? डाउट्स तो उसको होंगे जो अकल यूज करेगा, जो अकल यूज ही नहीं करेगा उसको तो डाउट्स नहीं होंगे। तो एक तो जो बिल्कुल बेवकूफ किस्म का कैंडिडेट है, लर्नर है, उसको डाउट कभी नहीं होते। डाउट कौन चीज करेगी जब वो सोचता ही नहीं है, जो वो पढ़ता है उसको समझता ही नहीं है, तो उसको डाउट होंगे ही क्यों? वो तो केवल रट्टा मारता है। तो एक तो उसे डाउट नहीं होते। दूसरा उसे डाउट्स नहीं होते जो एकदम से परफेक्ट है, ओके है, जिसके सारी रिपोर्ट, उसको भी डाउट्स नहीं होते। अब सोचने वाली बात है, जो 100% ओके है, जो एकदम परफेक्ट है, वो बैच ज्वाइन करके सीखेगा क्यों?
जो सीख रहा है इसका मतलब उसके अंदर अभी स्कोप है सुधरने का, वो हंड्रेड परसेंट तो होगा नहीं, ठीक। तो ये दो ही कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जिनको डाउट्स या कंफ्यूजन्स नहीं होते जो आप पढ़ाते हो उसमें। या तो वो ऑलरेडी मास्टर है उस सब्जेक्ट का तो उसको डाउट्स नहीं होंगे, या उसको दिमाग यूज करना ही नहीं है तो डाउट्स नहीं होंगे। मास्टर आप लोग हो नहीं, मास्टर होते तो पढ़ा रहे होते, बैच क्यों ज्वाइन करते सीखने के लिए, ठीक है। ये हो सकता है कि हम दिमाग ना यूज करो, लेकिन मैं जिस तरीके से पढ़ाता हूँ वो दिमाग यूज करना ही पड़ेगा, नहीं तो उसके बगैर साथ चल नहीं पाओगे साथ में। तो वो जो सबसे बेवकूफ़ किस्म का होता है वो मेरे से पढ़ता नहीं है, वो हमारे बैच में आता ही नहीं है, उसको फीस नहीं, पहली बात तो समझ में आती है, उसको फीस ज़्यादा लगती है कि सर जी फीस बहुत लेते हैं, उसको मेरी बातें नहीं अच्छी लगती हैं कि सर जी तो उल्टी बात बताते हैं, पीडीएफ नहीं देंगे, हैंड रिटन नोट्स बनाने पड़ेंगे, ठीक है। उसको लगता है कि सर जी बड़े रूखड़ हैं, अकड़ू हैं, तो उसको मेरी बातें ही नहीं अच्छी लगती तो वो नहीं आता। तो वो तुम हो नहीं, क्योंकि वो होते तो तुम इस पेड बैच में नहीं पढ़ रहे होते इस समय। मास्टर हो नहीं, मास्टर होते तो तुम मेरे बैच में ही नहीं आते, खुद पढ़ा रहे होते कहीं। <laughs> समझाई? तो डाउट्स और कंफ्यूजन आपको होंगे ही होंगे, ये मान के चलो। तो वो जो डाउट्स और कंफ्यूजन होंगे उनके लिए क्या होगा, अभी मैं दो चार दिन बाद आपको, मतलब आज के बाद तीसरी चौथी क्लास में मैं आपको एक नंबर दूंगा, मेरा पर्सनल नंबर होता है व्हाट्सएप का, ठीक है। एक तो आपने देखा होगा मैं यूट्यूब पे नंबर दे देता हूँ बच्चों को डाउट्स के लिए, हालांकि उसको भी मैं डील करता हूँ, उस पर जो बच्चे कांटेक्ट करते हैं मैं उनको भी रिप्लाई करता हूँ, ऐसा नहीं है नहीं करता हूँ, लेकिन एक हम जो हमारे पेड बैच के बच्चे होते हैं उनको एक नंबर दे देते हैं, ठीक है, वो मेरा पर्सनल नंबर होता है, उसी का व्हाट्सअप दे देता हूँ, तो आप उस पर अपना पूछ सकते हो डाउट। बात समझ में आई? दूसरा, हम ना आपके जो डाउट्स हैं इनके लिए लाइव मीटिंग्स, अभी तक हम पहले ये नहीं यूज करते थे, ये आप लोगों के बैच से ही हमने इंट्रोड्यूस किया है, लाइव मीटिंग्स गूगल मीट पर, उनमें आपके डाउट क्लियर करेंगे। लाइव मीटिंग्स, गूगल मीट जो होता है ना ऐप, उस पर तो आपने जो अपने डाउट्स भेजे, हमने उन डाउट्स को लाइव मीटिंग में डिस्कस कर लेना है। आप उसमें पूछ भी सकते हो, लेकिन हम चाहते हैं कि डाउट्स पहले भेज दो, जो चाहते हो आपको परेशान कर रहे हैं, जो पढ़ाया गया चैप्टर है, पढ़ाया गया टॉपिक है, उससे रिलेटेड कोई डाउट है तो पहले पूछ लो। तो ये सिस्टम आपका रहना है, ठीक है। तो ये तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है कि भाई डाउट्स और कंफ्यूजन ढूंढने हैं। जिसको डाउट और कंफ्यूजन नहीं आएंगे ना, समझ लेना वो गड़बड़ कर रहा है, उसके साथ दिक्कत चल रही है। तो इन तीन बातों का ध्यान रखना है। उसके बाद में किस बात का ध्यान रखना है कि आपका जो सिलेबस है, जो हम आपको दे रहे हैं कोर्स, आप देखोगे आपके कोर्स में एक सेक्शन है फंडामेंटल्स।
फंडामेंटल्स, बेसिक्स वीओडी ऐसे कुछ लिखा होगा। तो वो जो फंडामेंटल्स के लेक्चर्स हैं वो आप सबने देख लिए होंगे, वो वीओडी है। कुछ आप में से कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने अभी तक नहीं देख पाए होंगे क्योंकि उन्होंने आजकल में ही एडमिशन या दो तीन दिन पहले एडमिशन लिया होगा, तो एक आधा वीडियो देख लिया होगा, सारे नहीं देख पाए होंगे। तो वो जो फंडामेंटल्स के लेक्चर्स हैं वो सब आपको पहले देखने हैं और वो लेक्चर सारे कंप्लीट करने हैं। उन लेक्चर्स को उसी सीक्वेंस में देखना है जिस सीक्वेंस में वो दिए गए हैं। लेक्चर्स देखते समय आपको उनके नोट्स बनाने हैं। अपना एक रजिस्टर ले लो बढ़िया सा, ENCOM PRO BATCH by Ankul SIR, वो आपके पास रहेगा हमेशा, अपने छोटे भाई बहन को दे देना, बाद में अपने बच्चों को दे देना। तो एक बढ़िया सा रजिस्टर बनाओ English का और शुरुआत करो फंडामेंटल से। पहला लेक्चर है उसको पढ़ो, देखो उसमें क्या बताया गया, उसको अपना लिखो काम की बातें, ठीक है। उसमें कोई डाउट या कंफ्यूजन आए तो मेरे साथ शेयर करो, हम उसको लाइव मीटिंग में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम जो फंडामेंटल्स में आपको पढ़ाया गया उसका डिस्कशन करेंगे, उसके डाउट्स, उसकी प्रैक्टिस क्लास लाएंगे। तो जिन बच्चों ने अभी तक उनको कंप्लीट नहीं किया, बहुत से जिन्होंने नहीं किया होगा क्योंकि अभी तो एडमिशन ही चल रहे हैं, काफ़ी बच्चों ने तो अभी ज्वाइन भी नहीं करा है, आने वाले टाइम में ज्वाइन करेंगे, ठीक है। तो जिन्होंने भी रिसेंटली ज्वाइन करा वो सबसे पहले फंडामेंटल्स के वो जो लेक्चर्स हैं उनको कंप्लीट करें। तो आपका सिलेबस जो है वो एक कोर्स जो पूरा है वो एक तो फंडामेंटल्स सेक्शन में होगा और दूसरा होगा लाइव क्लासेस के उसमें। जो आपकी लाइव क्लासेस हुआ करेंगे, जैसे ये हो रही है वो एक अलग सेगमेंट है लाइव क्लासेस, वो उसमें आपके चले जाएंगे वीडियोस, वो उसमें सेव रहा करेंगे, आप उनको रिवीजन के लिए बाद में अपना देख सकते हो जब तक आपके कोर्स की वैलिडिटी है तब तक, ठीक है। वोकैब एंड आरसी की क्लासेस होंगी, उनका सेक्शन आपको अलग मिलेगा। वोकैब एंड आरसी की जो क्लासेस होंगी उनका एक सेगमेंट आपको अलग मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी क्लासेस हुआ करेंगी। आपके बैच में तीन सेगमेंट्स होंगे, एक फंडामेंटल्स का सेगमेंट जो ऑलरेडी आपको मिल चुका है, एक लाइव क्लासेस का जो आज से शुरू हो जाएगा, और एक वोकैब एंड आरसी की जो क्लासेस हुआ करेंगे वो आपको एक अलग सेगमेंट में मिलेंगे। इस तरीके से चलेगा। अब हम बात कर लेते हैं सिलेबस की। सिलेबस में आपको यहाँ पे क्या क्या पढ़ाया जाएगा, ठीक है, जिससे कि आपको ध्यान रहे कि ये चीज़ें हमें पढ़नी है और सर जी ये बातें हमें पढ़ाएंगे, उनमें से कोई टॉपिक छूट रहा हो तो अपना पूछ लोगे। देखो सबसे पहले बात कर लेते हैं ग्रामर की, क्योंकि ग्रामर का सिलेबस ही सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। मैं चैप्टर्स लिख देता हूं, लेकिन ये मत मान के चलना कि जिस सीक्वेंस में लिख रहा हूं वो उसी सीक्वेंस में पढ़ाए जाएंगे। सीक्वेंस कोई भी हो सकता है, सीक्वेंस कोई भी हो सकता है। पहले ये होता था कि मुझे दो या तीन चैप्टर होते थे, शुरुआत उन्हीं से हमेशा करनी पड़ती थी। लेकिन जब से मैं बच्चों को पहले फंडामेंटल्स दे देता हूं कि आप फंडामेंटल्स पढ़ लो, तो वो बच्चे जब पहले से फंडामेंटल्स के साथ में तैयारी करे हुए रहते हैं तो हम सिलेबस को कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं केवल चैप्टर्स टॉपिक्स लिखूंगा, लेकिन ये टॉपिक्स किस सीक्वेंस में पढ़ाए जाएंगे ये मत सोचना कि जिस सीक्वेंस में लिखेंगे उसी सीक्वेंस में पढ़ाए जाएंगे, ठीक है। देखो Tense, mood, conditionals, finite verbs, modal verbs, causative verbs, non-finite verbs, question tags, nouns, articles, determiners, adjectives, adverbs, conjunctions, prepositions. हम्म, मुझे लग रहा था कुछ गड़बड़ हुई है, सीक्वेंस गड़बड़ हो गया। 12, 13, 14, 15, prepositions, subject verb agreements, लो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट्स ये आपका हो गया। Active and passive voice, narration. और नाइनटीन्थ जो हमारा सिलेबस है वो है फंडामेंटल्स। फंडामेंटल्स में जो है पूरे फंडामेंटल्स वो एक्चुअल में खुद ही दो तीन चैप्टर हैं मिलके, एक ही साथ फंडामेंटल्स में पढ़ा देता हूँ। ये आपका ऑलरेडी हो चुका है क्योंकि ये हम दे देते हैं वीओडी रिकॉर्डेड।
ठीक, तो ये आपका सिलेबस है जिसमें से फंडामेंटल्स आपका ऑलरेडी हो ही गया, पहले ही हो गया। बाकी चैप्टर्स आपको ध्यान रखने कि इतने चैप्टर्स आपको पढ़ने सीखने जानने को मिलेंगे, ठीक है। अच्छा, लाइव बैचेज में हमेशा फायदा क्या होता है कि लाइव बैचेज में जैसे जो आप सबको पता होगा कि आप में से कुछ कैंडिडेट्स हैं, मुझे पता है कि जो मुझे काफ़ी लंबे समय से फॉलो करते हैं, कुछ तो ऐसे हैं कि जो कई सालों से फॉलो करते होंगे। तो मैं हमेशा अपने सिलेबस के साथ में एक्सपेरिमेंट करता रहता हूँ, चीज़ें घटती बढ़ती रहती हैं, ठीक है। कभी मैं चैप्टर बढ़ गए, कभी घट गए, ऐसा होता रहता है। चीज़ों को पढ़ाने का तरीका भी बदलता रहता है, असाइनमेंट्स भी हैं, प्रैक्टिस एक्सरसाइजेज हैं, नई बनती रहती हैं। तो लाइव बैचेज में जब प्रोनाउन रह गया, प्रोनाउन लिख लो बच्चे, प्रोनाउन कैसे रह गया भाई, हम्म, प्रोनाउन यहाँ लिख देते हैं, प्रोनाउंस, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि आपका जैसे जो लाइव बैचेस में पढ़ने का फायदा ये होता है कि नई चीज़ें, नए एक्सप्लेनेशंस, नए प्रैक्टिस क्वेश्चंस, डाउट्स हैं, वो सब आपके अप टू डेट रहते हैं। हाँ, तो ये चीज़ें ना पार्ट्स ऑफ स्पीच के सिलेबस बच्चे आप देखो इसमें सब कवर है, सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच इंटरजेक्शन को छोड़ के सारे कवर हो गए। जब ये चैप्टर्स आपको पढ़ाए जाने शुरू होंगे तो पहले इनके बेसिक्स पढ़ाए जाएंगे। जैसे प्रोनाउन मान लो लिखा है तो सबसे पहले हम उसके बेसिक्स सीखेंगे, फिर उस बेसिक्स के बाद में उन बेसिक्स को किस तरीके से अप्लाई किया जाता है क्वेश्चंस में, उनमें क्या कॉन्सेप्ट्स बनते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। तो सारे लिखे हुए हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच सारे लिखे हैं, ठीक है। तो ये कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस है बच्चे, ये जो है ये कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस है, ठीक है। ये ऐसे आपका चलेगा। तो ये चैप्टर्स आपको सीखने समझने जानने को मिलेंगे। क्लियर हो गया? आ जाओ अब कर लेते हैं वोकैब की बात। वोकैब में क्या होता है, वोकैबुलरी एंड रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जो सेक्शन होता है हमारा, इसमें मुझे थोड़ी सी ना आप लोगों की मदद चाहिए होगी। क्या मदद चाहिए होगी? इसमें मैं आपको ना कुछ काम करने के लिए कहूंगा जो आपको खुद करना है, अपने आप करना है। एक पढ़ने की भाई आदत डालो सभी लोग। वोकैब में कुछ वोकैब ऐसी होती है जो आप अपने आप पढ़ सकते हो, उसके लिए कोई ज़रूरी नहीं होता है कि टीचर हमें बताए पढ़ाए तभी हम सीख पाएंगे समझ पाएंगे, ठीक है। वो हम अपने आप पढ़ सकते हैं। हम उसमें ये कर सकते हैं कि आपको इंपॉर्टेंट वोकैब की पीडीएफ्स दे देते हैं, उनको अपना पढ़ लो, जो आप अपने आप पढ़ सकते हो। अच्छा, कुछ वोकैब है जो आप अपने आप नहीं पढ़ सकते, या पढ़ोगे तो हो सकता है क्लैरिटी ना आए, कंफ्यूजन बने रहे, तो वो हम आपको लाइव क्लासेस में पढ़ाएंगे। जैसे कि अगर हम बात करें यहाँ पर, फ्रेजल वर्ब्स, ठीक है, कंफ्यूजिंग वर्ड्स, ठीक है। ये हमारे वोकैब में दो पार्ट ऐसे होते हैं जो अगर हम अपने आप पढ़ें और कोई हमें पढ़ा दे समझाते हुए, तो अगर कोई हमें पढ़ा दे समझाते हुए तो जल्दी समझ में आते हैं और डाउट्स कंफ्यूजन नहीं होते, लंबे समय तक याद रहते हैं। अपने आप पढ़ें तो कई बार डाउट्स बने रहते हैं, कंफ्यूजन बने रहते हैं, उतना अच्छा समझ में नहीं आता। ये हो गया। उसके बाद में one word substitutes, one word substitutes हो गए, इडियम्स एंड फ्रेजेस हो गई, साइनोनिम्स हो गए। एंटोनिम्स में कभी पढ़ाता नहीं, ठीक है, आप में से ज़्यादातर जानते होंगे, क्योंकि मुझे लगता है कि जब हमें सिनोनिम्स पता होते हैं तो एंटोनिम्स तो हम अपने आप ही जान जाते हैं, ऐसा थोड़ी होता है कोई हमें पढ़ाए तभी हम जान पाएंगे। तो जैसे वन वर्ड सब्सटीट्यूट्स हैं, इडियम्स एंड फ्रेजेस हैं, सिनोनिम्स और एंटोनिम्स हैं, ये तो हम दो पार्ट में वोकैब को बांट देते हैं। ये होती है टीचेबल जो पढ़ाई जानी चाहिए, ये होती है लर्नेबल जो अपने आप पढ़ लेनी चाहिए। हालांकि इनकी हम प्रैक्टिस क्लास रखेंगे, तो इंपॉर्टेंट जो वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस हैं, वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस हैं, इडियम्स एंड फ्रेजेस हैं, एंटोनिम सिनोनिम है, वो आपके साथ प्रैक्टिस क्लासेस में उनका डिस्कशन होगा। ये एक तरीके से सिखाई जाएंगी आपको, जैसे ग्रामर सिखाई जाती है उस तरीके से। तो ये वोकैब का हम सिलेबस इतना कवर करेंगे। उसके बाद में बच गया reading comprehension. Reading comprehension section में आपकी तीन चीजें आती हैं, ठीक है। एक सेंटेंस अरेंजमेंट, एक मिनट, एक sentence arrangement P Q R S, S S C की तैयारी करने वाले बच्चे कहते हैं उन्हें, ठीक है। दूसरा क्लोज टेस्ट, तीसरा अनसीन पैसेजेस, पैसेज पढ़ो उसके आंसर करो, इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। तो इनमें जो सिखाने वाली चीजें वो क्लास में सिखाई जाएंगी, बाकी ज्यादातर चीजें प्रैक्टिस वाली हैं कि आपको प्रैक्टिस करवाई जाएंगी, इनसे रिलेटेड आपके डाउट्स होंगे, उनके डिस्कशन होंगे। इस तरीके से ये हमारा सिलेबस इतना होगा जो हम इस बैच में कवर करेंगे, ठीक। अब मैंने आपसे कहा कि ये वाला जो हमारा सेगमेंट है वोकैब एंड रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का, इसकी रेगुलर प्रैक्टिस क्लासेस होंगी, आपको कंटेंट भी पढ़ने प्रैक्टिस करने के लिए मिलेगा, उससे रिलेटेड डाउट डिस्कशन भी होंगे। लेकिन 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 एक काम जो आप सबको करना है और ईमानदारी से करना है, वो आपको ये करना है कि you have to make a habit of reading.
रीड रेगुलरली, एक पेज दो पेज, ठीक है, रेगुलरली उसको आपको पढ़ने की आदत डालनी है। वोकैब और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन सेक्शन में जो हम प्रैक्टिस क्लासेस लाएंगे या जो भी हम क्लासेस लाएंगे, उनको आपका ज़्यादा फायदा उनका तभी आपको मिल पाएगा जब आपकी एक पढ़ने की आदत होगी। अगर आपकी पढ़ने की आदत नहीं है ना, तो उतना ज़्यादा फायदा नहीं हो पाएगा जितना मैं चाहता हूं आपको हो, और उतना हो सकता है हमारे कार्यक्रम से। तो एक पढ़ने की आदत सभी लोग डालेंगे। क्या करना है, जो सेवन्थ एट्थ की रीडर बुक्स होती हैं, जैसे आपको सबको पता होगा कि सेवन्थ और एट्थ क्लास में दो बुक्स इंग्लिश की होती हैं, एक ग्रामर बुक होती है और एक होती है रीडर बुक। ठीक, तो जो इंग्लिश की रीडर बुक होती है सेवन्थ और एट्थ क्लास की, वो आपको लेनी है। पुरानी ले लेना, प्राइवेट पब्लिकेशन की लेनी है, ध्यान रखना है। प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक्स थोड़ी महंगी होती हैं, बट उनमें चैप्टर्स अच्छे होते हैं, पोएम्स अच्छी होती हैं, एसेज अच्छे होते हैं, ठीक है, और एक लेवल होता है उनका कुल मिला के। और उसके बाद में ना एक्सरसाइजेज बहुत होती हैं, चैप्टर के एंड होने पे एक्सरसाइजेज प्रैक्टिस के लिए बहुत होती हैं। उन एक्सरसाइजेज की ही वजह से मैं आपको बुक्स वो रिकमेंड करता हूँ पढ़ने के लिए। नहीं तो जैसे दुनिया कहती है न्यूज़पेपर पढ़ो, मैं भी कह दूँ न्यूज़पेपर पढ़ो, बट न्यूज़पेपर में एक तो लैंग्वेज स्टैंडर्ड नहीं होती, ठीक है, दूसरा न्यूज़पेपर लैंग्वेज लर्निंग के पर्पज से नहीं छापे जाते, तीसरा न्यूज़पेपर में असेसमेंट के लिए कोई एक्सरसाइजेज नहीं होती, ठीक है। तो न्यूज़पेपर एक पागलपंती फैली हुई है नॉर्थ इंडिया में, जिसको देखो न्यूज़पेपर पढ़ो इंग्लिश आ जाएगी। बहुत से हमारे बच्चे हैं वो न्यूज़पेपर के चक्कर में महीनों खराब कर लेते हैं, साल खराब कर लेते हैं, होता जाता कुछ नहीं। तो आपको सेवन्थ एट्थ की रीडर की रीडर बुक्स पढ़नी है इंग्लिश की, उनमें चैप्टर्स दिए होते हैं, प्राइवेट पब्लिकेशन की पढ़नी है। अब कह रहे बच्चा हमसे पूछता है कौन से प्राइवेट पब्लिकेशन के लिए, तो कोई भी ले लो, कोई भी प्राइवेट पब्लिकेशन ले लो, Cordoba, Srijan, Ratna Sagar, Black Swan, Holy Faith, ठीक है, ब्लू हाउस, ऑक्सफोर्ड, मतलब प्राची, मैरीगोल्ड, सुल्तान चंद, ऑक्सफोर्ड, कोई भी ले लो। डीएवी स्कूल्स की बुक होती हैं वो ले सकते हो, डीपीएस स्कूल की बुक्स होती हैं वो ले सकते हो, नवोदय की होती हैं वो ले सकते हो, एनसीईआरटी वाली नहीं लेनी, बस ये ध्यान रखना। तो उन बुक्स को पढ़ना है, ठीक है, उन बुक्स में जो चैप्टर्स हैं उनको पढ़ना है, हमें कहानी समझनी है कि भाई क्या कहानी इस चैप्टर में बताई जा रही है, उसको समझना है। उसमें जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं उनको अंडरलाइन कर लेना है, चाहो तो उनको अलग से अपना नोट्स वगैरह में लिख सकते हो, वोकैब की एक पतली सी नोटबुक बना लो, उसमें अलग से लिख सकते हो, ऐसा कर सकते हो। जब आप कोई चैप्टर पढ़ोगे तो उस चैप्टर में आपको कोई इंपॉर्टेंट एंटोनिम सिनोनिम मिल सकता है, कोई इडियम मिल सकती है, कोई वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन मिल सकता है, कोई फ्रेजल वर्ब मिल सकती है, मिलती ही है, तो उनको हमें हाईलाइट करते हुए पढ़ना है। वोकैब भी तैयार होती रहेगी, पढ़ने की आदत भी पड़ जाएगी। और जब चैप्टर एंड होता है ना, तो उस चैप्टर के एंड में बहुत सी एक्सरसाइज होती हैं, ट्रू फॉल्स है, मैच द वर्ड्स है, क्रॉस वर्ड पजल्स है, फिल इन द ब्लैंक्स है, आंसर द क्वेश्चंस है, इस तरीके की एक्सरसाइजेज होती हैं, वो हमें सॉल्व करनी है।
क्योंकि वो सातवीं आठवीं का लेवल होता है, आप यहाँ पे बैच में पढ़ोगे तो आपकी इतनी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो ही जाएगी कि आप अपने आप उन्हें सॉल्व कर पाओगे, एक्सरसाइजेस को कोई दिक्कत नहीं होगी। और फिलहाल में कोई दिक्कत होगी तो आप मुझे बताना, हम उसको लाइव डाउट क्लास में डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है। तो ये काम आपको रेगुलर करना है, सबको करना है। अब ये बुक्स जो होती हैं प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक्स होती हैं तो थोड़ी सी महंगी होती हैं, ठीक, थोड़ी सी कि ज़्यादा ही महंगी होती हैं। आप एनसीईआरटी वाली बुक लेंगे तो वो हमें लगता है तीस पैंतीस रुपये में आ जाती है, और ये लोग आप तीन सौ चार सौ की होती है। मतलब वही कहानी हो गई जैसे कि ऑनलाइन बैचेज होते हैं, एक सात सौ निन्यानवे का होता है, नौ सौ निन्यानवे, ग्यारह सौ निन्यानवे का होता है, हमारा पाँच हज़ार का होता है। तो लेकिन काम करता है, महंगा होता है लेकिन कंपेटिवली होता है, वैसे नहीं होता, लेकिन काम करता है। तो आपको प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक्स लेनी है, कोई ज़रूरी नहीं आप नहीं खरीदो। आप पुरानी बुक्स, मुझे लगता है बड़े शहरों में ऐसी दुकानें होती हैं जहाँ पर लोग पुरानी किताबें खरीदते हैं, बेचते हैं, वहाँ से ले आओ जाके, ठीक है। कोई अड़ोस पड़ोस में रहने वाला बच्चा है, घर परिवार का, गांव देहात का बच्चा है जो किसी प्राइवेट स्कूल में पढ़ता है सातवीं आठवीं क्लास में, तो उससे आप ले सकते हो, पुरानी ले लो, कहीं से मिल जाए फ्री में तो अपना वो देख लो, लेकिन लेनी प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक्स है और रोज़ पढ़नी है। एक पेज पढ़ो, दो पेज पढ़ो, लेकिन रेगुलरली पढ़नी है। तो ये काम आप, आप अगर करोगे तो ये जो आप लोगों से मैंने शुरुआत में पूछा था ना कि भाई आपके एक्सपेक्टेशंस इस बैच से क्या है, तो आप जो भी इस बैच से एक्सपेक्टेशन रखते हो, आई गारंटी वो हंड्रेड परसेंट आपके अचीव होंगे। लेकिन केवल मेरे अकेले काम करते रहने से नहीं होगा, आपको साथ में लगना पड़ेगा। आपको बस इतना करना है। बाकी तो जो मैं क्लास में पढ़ाऊंगा, बताऊंगा, समझाऊंगा, उतना ही पढ़ना बताना मतलब पढ़ना समझना है, लेकिन ये काम आपको एडिशनली अलग से करना है, ये आपकी जिम्मेदारी है। इसमें बस मैं आपका साथ इतना दे दूंगा कि भाई जो आप पढ़ोगे, जो एक्सरसाइजेस सॉल्व करोगे, मान लो किसी एक्सरसाइजेज में फंस जाओगे, नहीं समझ पाओगे इसके आंसर क्या है क्या नहीं, तो वो मैं ये प्रॉमिस करता हूँ हम लाइव डाउट के डिस्कशन क्लासेस में उनको डिस्कस कर लेंगे। तो ये प्रॉमिस है, मैं इतनी हेल्प आपकी कर दूंगा, लेकिन पढ़ना आपको है अपने आप, एक्सरसाइजेस सॉल्व करनी है अपने आप, और उन चैप्टर्स में जो आपको वोकैब मिलेगी इंपॉर्टेंट उसकी लिस्ट बनानी है अपने आप। तो अगर हम इतना कर लेंगे तो बस हो गया काम हमारा। तो ये पूरा जो हमारा ओरिएंटेशन क्लास है, बस इतनी ही बातें मुझे आपको समझानी थी, आपसे डिस्कस करनी थी, जिससे कि हमारा एक रास्ता तय हो जाए, एक प्रोसेस हमें क्लियर हो जाए कि हम क्या सीखेंगे, कैसे सीखेंगे, हमें कैसे पढ़ना है, क्या काम हमें अपने आप करना है, हमारी जिम्मेदारी है, क्या काम सर की जिम्मेदारी है। तो हम काम को अपना बांट लेते हैं कि भाई ये जिम्मेदारी मेरी है, मैं ईमानदारी मेहनत से करूंगा, ये जिम्मेदारी आपकी, आप मेहनत और ईमानदारी से करोगे। तो अगर हम अपना अपना काम ईमानदारी से मेहनत से करेंगे तो रिजल्ट बहुत अच्छे आएंगे, बहुत अच्छे आएंगे, जितना तुम सोच के आओगे उससे अच्छे आएंगे। तो अगर ये बातें आपको क्लियर हो गई जो मैंने आपको बताई समझाई हैं तो बहुत अच्छी बात है। बाकी मेरी तरफ से ओरिएंटेशन क्लास में जो डिस्कस करने थे टॉपिक्स वो हो चुके हैं। आप कुछ अपना अभी भी पूछना बताना चाहते हो, आपकी कोई क्वेरी है, कुछ कहना है, सुनना है, बोलना है, बताना है, कोई रोना गाना है, तो एक दो मिनट में आप लोगों के साथ और हूँ। बेटा हम पहले बेसिक्स ही करेंगे, तो चिंता मत कर, तो अगली क्लास का इंतजार कर बस, जब अगली आपकी लाइव क्लास होगी, क्योंकि अभी आपकी लाइव क्लास ना हम कल से स्टार्ट नहीं करेंगे। मेरा एक बैच चल रहा है, उसमें लाइव बैच है, उसमें मैं लास्ट टॉपिक पढ़ा रहा हूँ, उस बैच का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, लास्ट टॉपिक चल रहा है, तो उस बैच का इस वीकेंड में कवर हो जाएगा, तो हम मंडे से आपकी क्लासेस रेगुलर करेंगे। आज की ओरिएंटेशन क्लास थी, एक हफ्ते बाद आपकी क्लासेस लाइव स्टार्ट होंगी, फिर वो रेगुलर होंगी मंडे टू फ्राइडे जो शेड्यूल है, ठीक है। आज केवल ओरिएंटेशन क्लास ही कंडक्ट करनी थी, उस बैच में मेरा सिलेबस पूरा हो जाएगा तो मेरे पास वो टाइम बच जाएगा, ऐसा है। टेस्ट बता देता हूँ बेटा, जैसे कोई चैप्टर एंड होता है ना, तो उस चैप्टर के एंड होने पर उस चैप्टर की प्रैक्टिस होती है। मान लो हमने कोई चैप्टर पढ़ा, वो सात क्लास में कंप्लीट हुआ, तो सेवन लेक्चर्स के बाद में फिर उस चैप्टर के लेक्चर्स कंप्लीट हो जाएंगे, फिर हो गई उसकी प्रैक्टिस क्लास। प्रैक्टिस क्लास में हमने जो भी सात क्लासेस में कॉन्सेप्ट सीखे हैं, उन कॉन्सेप्ट पे बेस किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं पेपर में, उनका हम एक प्रैक्टिस क्लास के थ्रू रिवीजन करते हैं। फिर उसके बाद में रिवीजन क्लास के बाद में, प्रैक्टिस क्लास के बाद में डाउट क्लास रखी जाती है कि अब भी अगर कोई डाउट बचे रह गए हैं प्रैक्टिस के बाद भी चैप्टर से रिलेटेड जो पढ़ाया गया, तो वो आप डाउट्स भेजो, फिर उनको डाउट क्लास में डिस्कस करेंगे। ऐसे हम तैयारी करते हैं। क्या मैं इसे क्विट कर दो या कंटिन्यू रखूं, ये सजेस्ट करें। सर मैं ऑफलाइन क्लास अभी जा रहा हूँ। छोड़ दो, ज़रूरत नहीं है। देखो तुम कहीं भी इंग्लिश पढ़ने अगर अभी जा रहे हो ऑनलाइन या ऑफलाइन, तो मैं कहूँगा अगर अपना भला चाहते हो तो छोड़ दो, कोई उससे फ़ायदा नहीं होना है। अब तुम सही जगह आ गए हो, ठीक है, चुपचाप यहाँ पे पढ़ो, सीखो, नोट्स बनाओ, डाउट्स पूछो, बस छोड़ दो। जहाँ जाते हो, मान लो कि वो गया, दान हो गया तुम्हारा पैसा, ठीक है, छोड़ दो उसे। बुक्स की क्या है बेटा, ये जुड़ी हुई है, फिर न्यूज़पेपर भी पढ़ सकते हैं। न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना है बेवकूफ़, मैंने मना कर दिया ना, न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना है। जो तुमसे कहा है बस उतना ही करो, होशियार ज़्यादा मत बनो। मैं कह रहा हूँ, देखो, हालांकि मैं कभी अपने बच्चों से कहना नहीं चाहता कि जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा ही करो। मैं कहता हूँ कि जो मैं आपको बता रहा हूँ आप उसको सुनो, समझने की कोशिश करो, समझ में आ जाए, सही लगे तो मान लो, लेकिन फिर भी न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना है। सेवन्थ एट्थ की रीडर पढ़नी है इंग्लिश की, बस, पीरियड। बात समझ में आ गई? न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना, छोड़ दो।
लाइव क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी? अठारह से होंगी। आज ग्यारह है ना, अगले मंडे से होंगी। मतलब मन एक हफ्ते मैंने कहा ना कि एक मेरा बैच चल रहा है, उसमें लाइव क्लासेस, उसमें लास्ट टॉपिक चल रहा है, उसको कंप्लीट कर दूं, फिर उस बैच का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, फिर उसके बाद में आपके बैच की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। ठीक है। बाकी अभी कुछ बच्चों के मेरे पास व्हाट्सएप मैसेज भी आते रहते हैं कि सर अभी दो चार दिन इंग्लिश की क्लास मत स्टार्ट करना, मेरी फीस नहीं हो पा रही है, मैं फीस अरेंज कर रहा हूँ, फिर मैं बैच ज्वाइन करूँगा। तो उन बच्चों का भी थोड़ा सा ध्यान रखना है कि वो भी ज्वाइन कर लें, शुरू से साथ में हो जाएंगे तो अच्छा सीखेंगे, अच्छा पढ़ेंगे। क्योंकि बैच अनाउंस करते हैं तो कई बार बच्चा होता है और हमें भी पता है कि फीस कई बार मैनेज करने की ज़रूरत पड़ जाती है। हर कोई तो ऐसा नहीं होता ना कि उसको पता चला तुरंत उसने पेमेंट करके बैच ज्वाइन कर लिया। बेटा अरुण शर्मा, बस तुम चिंता मत करो, ये टॉपिक मैं अलग से ले लूंगा, भले ही दो क्लास लग जाएं, तीन क्लास लग जाएं, खुश। रटाते हैं ऑफलाइन में, तो इसीलिए तो कहा बैल बुद्धि कि मत जाओ, तुम छोड़ दो, तुम जहां इंग्लिश पढ़ रहे हो ऑनलाइन या ऑफलाइन, अब तुम्हें उसकी जरूरत नहीं, तुम छोड़ दो, ठीक है, तुम उसको भूल जाओ। तुम ये सोचोगे कि नहीं हमने फीस दी है, हम ऐसे कैसे छोड़ दें, तो उस चक्कर में अपना नुकसान और कर लोगे, ठीक है, छोड़ दो बेटा, उसकी कोई जरूरत नहीं तुम्हें। अभी फिलहाल में मैं आपको बता देता हूँ, एक बात सभी लोग ध्यान रखेंगे, अभी फिलहाल के लिए जब तक मैं आपको अपना पर्सनल व्हाट्सएप नंबर नहीं देता, ठीक है, तब तक आप इस व्हाट्सएप नंबर पे double nine triple one double nine triple one nine one nine five nine, इस नंबर पे आपकी कोई भी बात है, मान लो काफ़ी बच्चे हैं जो अभी लाइव में नहीं देख पा रहे होंगे, कहीं बिजी होंगे, बैच तो ज्वाइन कर लिया होगा, बाद में रिकॉर्डेड देखेंगे इस सेशन को, तो वो भी, या आप लोग जो भी लाइव में देख पा रहे हो उन सब के लिए कुछ भी अपना कहना है, कोई मतलब बात है, कुछ शेयर करना चाहते हो, डिस्कस करना चाहते हो, तो अभी फिलहाल के लिए आप मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, double nine triple one nine one nine five nine. एक लास्ट क्वेश्चन, कभी कभी छः बजे वाली क्लासेस काम पर जाना पड़ता है, ऑनलाइन ही करूं या फिर नेक्स्ट डे? नेक्स्ट डे कर लो। देखो मैं समझता हूं कि कई बार ऐसी ज़रूरत पड़ जाती है कि हम चाह के भी लाइव क्लास को अटेंड नहीं कर पाते, उस समय हम अपने जॉब से हैं, छुट्टी नहीं हो पाई, ठीक है, या कहीं ट्रैफिक में फंस गए, या कोई घरेलू ज़रूरी काम आ गया, कोई बात नहीं है, मिस हो गई ना, कोई बात नहीं है, लेकिन ऐसा अपने से मतलब प्रॉमिस करो कि अगर मैं लाइव क्लास नहीं अटेंड कर पाया किसी कारण से, तो अगले दिन जो लाइव क्लास होगी उससे पहले पहले मैं उसको कंप्लीट जरूर कर लूंगा, क्योंकि मेरा जो सिलेबस होता है ना वो सारा आपस में इंटरकनेक्टेड होता है। बीच में एक आधा भी लेक्चर अगर आप मिस कर जाओगे ना तो चीजें आपको समझने में दिक्कत होगी, कंफ्यूजन होगा।
तो अगर कोई लाइव क्लास मिस हो जाती है तो खुद से ये प्रॉमिस करो कि भले ही मेरी एक क्लास मिस हो जाए, लेकिन मैं अगली लाइव क्लास जब तक आएगी उससे पहले इसे कवर जरूर कर लूंगा, भले मुझे उस दिन नींद कम करनी पड़े, भले लेट सोऊं या सुबह जल्दी उठूं, जो भी करूं, लेकिन इसको नेक्स्ट लाइव क्लास से पहले पहले देख लूंगा। ये प्रॉमिस खुद से करो। हाईलाइट करके पढ़ा करो, बुक्स को हाईलाइट करके पढ़ा करो। कोई खास बात है तो नोट्स में लिखा करो, अदरवाइज मैं तो देखो मेरी तो आदत, मैं कोई बुक मेरे पास हो तो भी मैं तुम्हें दिखाऊं, मेरी आदत क्या है कि मैं बुक्स पढ़ता हूँ ना तो मैं पेन के साथ पढ़ता हूँ। पहले हाईलाइटर से पढ़ता था, अब मैं हाईलाइटर भी नहीं यूज करता हूँ, पेन लेके बुक्स पढ़ता हूँ। कोई मुझे काम की चीज लगी मैंने सीधे उसी पे बुक पे ही लिख दी। इससे क्या होता है <laughs> कि लोगों को ऐसा लगता है बुक खराब हो गई, लेकिन मेरी आदत है मैं ऐसे ही पढ़ता हूँ। तो बहुत बार लोग होते हैं अपना पेंसिल और इरेजर से बुक पढ़ते हैं, तो अपना पेंसिल से उन्होंने अंडरलाइन कर दिया या सर्कल कर दिया, जरूरत पड़ी तो इरेजर से मिटा दिया। मैं इतना झंझट नहीं करता, ठीक है। पेन मेरे पास हमेशा होता है, मैं पेन के साथ ही पढ़ता हूँ, ठीक है। जो मुझे काम की चीज़ लगी बुक में, ठीक है, मतलब इंग्लिश की बात नहीं कर रहा मैं, मुझे पढ़ना पसंद है तो मैं बहुत से टाइप की किताबें पढ़ता हूँ, ठीक है। फिलोसफी की बुक्स भी पढ़ता हूँ, स्पिरिचुअलिटी की भी पढ़ता हूँ, साइंस एंड फिक्शन की भी पढ़ता हूँ, ठीक है। तो कोई अच्छी बात है उसमें लिखी हुई, ठीक है, तो मैं उसको सीधा पेन से अंडरलाइन कर देता हूँ, मेरी ऐसी आदत है। या कुछ मुझे नोट लिखना है तो मैं वहीं पे पेज पे कहीं खाली जगह होती है तो उसी पे पेन से ही लिख देता हूँ। तो मेरी तो अपनी आदत ऐसी है, हालांकि मुझे लगता है अच्छी नहीं है। पेंसिल से इरेजर से पढ़ना ठीक रहता है, लेकिन मुझे पेंसिल चलाने की आदत नहीं है तो मैं पेन से ही लिख देता हूँ। आपको जैसा अच्छा लगे, हाईलाइटर के साथ में बुक को पढ़ो हाईलाइट करके, चाहे पेन से पढ़ो चाहे पेंसिल से पढ़ो। अगर मेरे से कोई पूछने में गलती हो गई तो प्लीज़ पार्डन मी। अरे बावला है क्या भाई, तू बावला है? गलती तुम करो, मुझे जैसे रिएक्ट करना मैं वैसे करूंगा, मैं खींचूंगा, डांटूंगा, धमकाऊंगा, ठीक है। ऑफलाइन क्लास में होते तो एक दो लगा भी देता, लेकिन सुधार होना चाहिए। गलती होना खराब नहीं है, लेकिन गलती रिपीट नहीं होनी चाहिए और ये मान लेना चाहिए भाई मेरे से गड़बड़ हो गई, आगे मैं दोबारा नहीं करूंगा, सुधार होना चाहिए। गलतियों को हमें सुधारने का एक जरिया बनाना है कि गलती हुई तो इसका मतलब हम इस बात को दोबारा नहीं करेंगे, सुधरेंगे, ठीक है। मेरे पास आपकी बुक है एसेक, अभी सेवन्थ एट्थ वाली से प्रैक्टिस करनी है, आप वाली सेवन्थ एट्थ से, अभी सेवन्थ और एट्थ की बुक से प्रैक्टिस करनी है। बाद में जब कंपटीशन के एग्जाम के लिए तैयारी करनी हो तो आप हमारी बुक्स ले सकते हो, वोकैब की बुक भी है, ग्रामर की बुक है, वो ले सकते हो। अभी फिलहाल में आपको पढ़ना है सेवन्थ एट्थ की रीडर बुक, इंग्लिश की रीडर बुक, ठीक है।
तो ठीक है, एक काम करते हैं, मुझे लगता है काम की बातें सारी हो चुकी हैं। बाकी अब लोग आप लोग फंडामेंटल्स देखिए जो आपको रिकॉर्डेड मिले हुए हैं, उनके अपने नोट्स बनाइए, उनमें कोई डाउट्स कन्फ्यूजन्स आपको मिलते हैं, मिलेंगे ही जब समझते हुए पढ़ोगे तो उनको अपना लिखते रहिए और मेरे साथ व्हाट्सएप पे शेयर करना। हम शुरुआत उन डाउट्स और डिस्कशन, उन डाउट्स और कन्फ्यूजन्स को डिस्कस करके ही करेंगे। सबसे पहले उन्हीं डाउट्स और कन्फ्यूजन्स को डिस्कस करेंगे, उनकी प्रैक्टिस करेंगे फंडामेंटल्स में जो आपको पढ़ाया गया उसकी, फिर चैप्टर से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, अब बाकी कोई छोटी मोटी बात रह जाए, ध्यान में आए तो मुझे उसको आप व्हाट्सअप कर देना। आज के लिए फिलहाल में इतना ही, अब मिलेंगे अगली क्लास में। तब तक सभी लोग खूब अच्छे से पढ़ें, खूब अच्छे से पढ़ें, खूब अच्छे इंसान बने और ज़िंदगी में सफल। Thank you, bye bye.